नमस्कार, Pratipaksh Samvad आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ मेघना सचदेवा। आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया, क्या इसमें कुछ बदलाव अब बजट के बाद आ पाया है? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट पेश कर दिया और लंबे चौड़े भाषण में तमाम बड़ी बातें कही, लेकिन इस बजट से आखिर किसको फायदा हुआ है? तमाम अखबार बड़ी बड़ी लाइनें छाप रहे हैं, लेकिन असल में इस बजट का मतलब क्या है? कुछ देरी के साथ ही सही, लेकिन Pratipaksh Samvad आज हाजिर आपके सामने आपको बजट का मतलब समझाने के लिए। हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं सरोज आनंद जोशी, जिनके कई आर्टिकल्स छपे हैं बजट को लेकर प्रतिष्ठित अखबारों में। सर, स्वागत है आपका Pratipaksh Samvad पर।
Thank you so much ma'am.
Sir, बजट आ चुका है और कल लाइव हम जुड़े थे लेकिन आप जुड़ नहीं पाए और हमारे दर्शक काफी इंतजार कर रहे हैं इस चीज का कि Pratipaksh Samvad भी कहीं ना कहीं ये समझाए कि आखिर ये बजट किसको कितना फायदा पहुँचाने वाला है। कई अखबार ये कह रहे हैं कि ये जो बजट है इसमें सपने तो आपके होंगे लेकिन बाकी सब सरकार का होगा। तो ये खट्टा मीठा बजट, जो आपकी भाषा में खट्टा मीठा कहें, आपको इस बजट को लेकर क्या लगता है, कितना आम आदमी को फायदा पहुँचा है, कितना व्यापारियों को फायदा पहुँचा है, कुल मिलाकर बजट किसके लिए रहा है?
हाँ, <clears throat> पहले तो आप लोग का शुक्रिया, आप लोग ने मेरे विचारों को स्थान देने के लिए। आ, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है बजट के अलग अलग एस्पेक्ट हैं इस बजट के। तो अगर आप कहते हैं कि मध्यम वर्ग की बात करते हैं, आप शायद एक कॉमन क्वेश्चन जो पूछते हैं लोग वो मध्यम वर्ग का पूछते हैं। तो मध्यम वर्ग को उम्मीद रहती है कि टैक्सेशन में कोई रिलैक्सेशन मिलेगा। मुझे लगता है इनकम टैक्स के अंदर किसी तरह की छूट इस बार दी नहीं, कोई एक्स्ट्रा अलाउंस और कोई एक्स्ट्रा डिडक्शन और एक्स्ट्रा कोई बेनिफिट इस बार दिया नहीं है, सिवाय एक कैपिटल गेन जो हम लोग लॉन्ग टर्म में कैपिटल गेन है, जैसे ज़मीन खरीद के खरीद फरोख्त करते हैं, उनको एक पाँच परसेंट की छोटी सी छूट देने के अलावा और एज सच कोई बेनिफिट मिडिल क्लास को नहीं है। लेकिन इस सरकार का अगर आप देखते हैं पिछले 2014 से, तो इंफ्रास्ट्रक्चर में इसका काफ़ी जोर रहा है। इस बजट में भी वो कहीं झलकता है। एक इन लोगों ने एक इस बार ना 25 ईयर का एक खाका बनाया है, 25 साल का खाका बनाया है, जिसे ये लोग अमृतकाल कह रहे हैं। अभी हम लोग देश में आज़ादी के पचहत्तरवां साल मना रहे हैं, तो उससे लेके 100 ईयर जब हम गोल्डन जुबली मनाएँगे कंट्री की, तो इस टाइम को इन लोगों ने अमृतकाल कहा है। तो इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर की एक नई डेफिनेशन दी है, जिसमें पीएम गति शक्ति भी एक वर्ड यूज किया है। तो एक रोड मैप 25 साल का है। अब जब 25 साल का रोड मैप होगा तो अभी आप उसको मेजर नहीं कर सकते हैं, आप उसमें कुछ कुछ भी कमेंट्स नहीं कर सकते हैं। और उसके अंदर यह है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जोड़ा है जो, वो है हम लोग सार्वजनिक निवेश यानी पब्लिक पार्ट, जैसे इनका एक बजट का शुरू से एक पंच लाइन रही है पीपीपी मॉडल, यानी प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप। तो सब्जेक्ट टू कि निवेश आएगा, प्राइवेट पार्टनरशिप से निवेश आएगा, पब्लिक सेक्टर से पैसा आएगा, तो हम पब्लिक और प्राइवेट पार्टनरशिप से जो पैसा आएगा उसको हम इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसा लगाएँगे। ये इंफ्रास्ट्रक्चर पे जोर है। उसके अलावा बात किसान की की जाए तो किसान के लिए मुझे याद है पहले बजट से उनने एक पाँच लाइन थी कि हम लोग उनकी इनकम को डबल करेंगे, बट उसका कहीं रोड मैप अभी तक नहीं आया। और किसानों से मैंने इस बीच बजट जब भी मैंने मैम लिखा, इस बार मैंने सोचा जमी, ज़मीनी उसको लिखा जाए। मैंने ना हमारे देखो हमारे पहाड़ में तो एग्रीकल्चर कोई काम होता नहीं है, और हमारे यहाँ जितनी जो भी कृषि कार्य होता है वो तराई और भाबर में होता है, खासकर तराई के अंदर। तराई में पानी भी है और बहुत अच्छा वहाँ पे उपज होती है। तो मैंने काफ़ी किसानों से पूछा क्या आपकी इनकम दुगनी हुई है। तो जिस वक्त मैम ये बजट पढ़ी थी पिछली बार भाषण, उस वक्त हमारा तेल की कीमत जो थी वो sixty six rupees seventy one पैसा थी उधम सिंह नगर के अंदर, सितारगंज के अंदर। और हमारे यहाँ जितने तराई के अंदर इक्विपमेंट चलते हैं सारे डीजल से चलते हैं, चाहे एक्सवेटर हो चाहे ट्रैक्टर से हो। और तीन महीने के अंदर ही फर्स्ट तिमाही में जब हमारी खरीफ की फसल आती है, गेहूँ की फसल, तब तक हमने दस परसेंट के डीजल के दाम बढ़ाए थे। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम किसानों की दुगनी आय की बात करते तो हमें सबसे पहले किसानों के लिए हमें जो एक डिफरेंस था पेट्रोल और डीजल के बीच, क्योंकि पेट्रोल लग्जरी क्लास को चाहिए, तो मुझे लगता है वो वो गैप हम कम कर सकते थे, या उस गैप को कम करने के बजाय हम डीजल के रेटों को थोड़ा कंट्रोल रख सकते थे, या फिर किसानों के लिए कोई सब्सिडाइज डीजल या कोई अल्टरनेटिव सिस्टम लाना चाहिए जिससे उनके किसान की आय, अब आप दस परसेंट रेट बढ़ जाएगा तो मैं किसान की आय दुगनी कैसे होगी, एक बड़ा सवाल है। और दूसरा अभी जो पेस्टिसाइड है, मैंने पूछा उनसे पेस्टिसाइड है, पेस्टिसाइड में क्या है मैम कि सरकारी पेस्टिसाइड भी आते हैं वो इतनी इफेक्टिव होती नहीं कहते हैं, और उसमें G S T eighteen percent है। मुझे लगता है थोड़ा सा जीएसटी के अंदर कटौती की जाए उसकी, तो तब थोड़ा सा उनमें गैप आ सकता है। तो ये किसानों की बात है। तो तो एक सेगमेंट वाइज अगर आप देखते हैं, और जहाँ तक महंगाई है, महंगाई तो अब देखो आज के डेट में सारी महंगाई महंगाई के बारे में कुछ स्पेशल कहने की ज़रूरत नहीं। जो भी जनता लोग मुझे सुन रहे हैं या सब जनता जग जाहिर है कि महंगाई की भी पोजीशन क्या है। और इस बार
मतलब वही रहा है कि आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि उसके लिए कोई ऐसा बजट के अंदर ना कोई ऐसा रोड मैप और महंगाई के बारे में मतलब कोई ऐसा मतलब कोई ऐसा स्नैपशॉट या कोई ऐसा मतलब ब्लूप्रिंट गवर्नमेंट ने इसमें ऐसा एक्सप्रेस नहीं किया जिससे हम कह सकते हैं कि फ्यूचर में महंगाई कम हो जाएगी।
सर, टैक्स स्लैब को लेकर बहुत उम्मीदें जाहिर की जा रही थी, पिछले कई सालों से बदलाव नहीं हुआ है और कहीं ना कहीं आम आदमी को, मिडिल क्लास को, सैलरीड व्यक्ति को ये उम्मीद थी कि टैक्स स्लैब को लेकर कोई फैसला आ सकता है। हालांकि ये बार बार कहा गया एक्सपर्ट्स की ओर से, जिन्होंने बजट में हेल्प की, बजट बनाया, उनकी तरफ से कहा गया कि कोई गुंजाइश नहीं थी और कोरोना काल के चलते वैसे ही कोई गुंजाइश नहीं थी। तो टैक्स स्लैब को लेकर अगर आम जनता की उम्मीदों पर थोड़ा सा पानी फिरता हुआ नजर आया, उसको लेकर क्या कहेंगे?
जी नहीं, एक सवाल आपने बहुत वाजिब किया कि हमारे देश के अंदर जो इकोनॉमी ध्वस्त हुई है या अनएम्प्लॉयमेंट का इशू है, उसमें कोरोना ने एक बहुत बड़ा रोल अदा किया है, क्योंकि जॉब्स गई हैं, इंडस्ट्री ने कोरोना के बहाने भी लोग निकाले हैं। मैं मीडिया की बात कर रहा हूँ आपके, टाइम्स ग्रुप ने अभी काफ़ी अपने लेबर्स की छटनी की थी, जबकि टाइम्स ग्रुप प्रॉफिट में है, और मुझे लगता नहीं कि कोरोना का बहुत ज़्यादा उस पर कोई ऐसा विपरीत प्रभाव पड़ा। एक तो अनएम्प्लॉयमेंट का इशू ये था, दूसरा ये था कि ना इस बीच जो भी जो नए भर्तियाँ आनी थी वो भर्तियाँ आई नहीं।
तो एक कोरोना तो इफ़ेक्टिव रहा ही रहा रहा और वो महँगाई का भी कहीं ना कहीं अब देखो जनरली इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा भी चाहिए तो हमें निकालना किससे है? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दो ही सोर्स है हमारे इनकम के हमारे कंट्री के अंदर, या तो डायरेक्ट टैक्सेशन है या इनडायरेक्ट टैक्सेशन है। अब हमारे कंट्री के अंदर क्या है ना, जो मिडिल मैन है वो जो पैदा होता है मैम, वो सिर्फ टैक्स पे करने के लिए होता है। मिडिल मैन क्या होता है ना, ना तो आगे होता है ना पीछे होता है। तो कोई कल मैं कहीं देख रहा था, वो कह रहा था कि जो मिडिल क्लास होता है वो ना यहाँ होता है ना वहाँ होता है, ठीक है। बड़ों को तो अमीरों को रिबेट मिल जाती है और गरीबों को सब्सिडी मिल जाती है, और जो मिडिल क्लास होता है, मिडिल क्लास को तो मैम टैक्स पे करना ही करना है। तो इस बजट के अंदर भी हमें उम्मीद थी। एक एक मुझे एक चीज़ और समझ में नहीं आती, मैं मीडिया के माध्यम से बात रखना चाहता हूँ। हमारे पास पहले लोग टैक्स के लिए आते थे, आईटीआर फाइल करने के लिए आते थे। ये जो पाँच लाख मतलब ढाई लाख से पाँच लाख तक की रिबेट है ना, इससे बहुत गड़बड़ी हो गई है। गड़बड़ी कैसे हो गई? पहले क्या होता था कि लोग कहते थे मेरा पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार रुपये टैक्स जमा कर दो जब आईटीआर फाइल करनी है। अभी क्या इशू है कि या तो आपको टैक्स पाँच लाख तक बिल्कुल भी नहीं है, पाँच लाख से एक रुपया बढ़ने के आपको बारह हज़ार पाँच सौ रुपया टैक्स जमा करना पड़ता है। उसमें भी मुझे लगता है गवर्नमेंट ने सोचना चाहिए था स्लैब के अंदर, या शायद इसलिए नहीं सोचा हो गवर्नमेंट ने कि मेन हमारा रेवेन्यू का सोर्स इनडायरेक्ट टैक्सेशन है, अगर उसको कम कर देंगे या उसमें कोई कटौती देंगे तो हमारा रेवेन्यू घट जाएगा। ये एक शायद इशू रहा होगा।
सर, आई आईटीआर को लेकर भी अभी आया है कि रिटर्न फाइल करने में जिन्होंने गलतियाँ की है उनको सुधार करने का मौका दिया जाएगा। इसी के साथ जो सरकारी कर्मचारी हैं उनके एनपीएस को लेकर भी एक बड़ा फैसला आया है और छात्रों को लेकर भी कुछ योजनाएँ हैं जिनका ऐलान किया गया है। लेकिन क्या लगता है कि फिर भी अगर मोटा मोटा बात की जाए तो इन सब की बात अलग रखी जाए, वाकई ये बजट जो है, जो आम आदमी है, क्योंकि कहा जाता है कि बजट सबके लिए है, इसीलिए पहला सवाल जब मैंने आपसे किया था तो मैंने आपसे पूछा था कि बजट किसके लिए है, क्या लगता है कि ये आम आदमी का बजट इस बार नजर आ रहा है?
देखो, फ्यूचर में अगर इंफ्रास्ट्रक्चर सुधरता है तो आम आदमी को ज़रूर फ़ायदा करेगा, क्योंकि रोड अच्छे होंगे हमारे, हाईवेज अच्छे होंगे, बिल्डिंग अच्छे होंगे। देखो, रोड वाला जो मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर में जो काम हुआ है, स्पेशली हाईवेज में, वो तो दिखता है काम हुआ करके, वो आम आदमी को फ़र्क करेगा। बट मुझे लगता है थोड़ा सा महंगाई पे ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। और जहाँ तक बात है, आपने दूसरा सवाल किया टैक्सेशन से रिलेटेड और कोई रिलेटेड या जैसे अभी एक क्रिप्टो करेंसी करेंसी पे टैक्सेशन की बात हुई है, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि क्रिप्टो करेंसी पे टैक्सेशन लगाने का एक ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि एक नेक्स्ट स्टेप ये भी हो सकता है इसको लीगलाइज करने का। और लेकिन हालांकि अभी कुछ Breaking News में देख रहा था जहां लोग सारे लोग कह रहे थे कि जो जो क्रिप्टो करेंसी है उस पर आज आप, आपका अपना रिस्क है, कल के दिन उस पर गवर्नमेंट कोई बैन लगा दे या कुछ कर दे, अपने रिस्क में आप लीजिए। बट टैक्सेशन लगाना कहीं ना कहीं एक ये साबित करता है क्रिप्टो करेंसी के ऊपर कि हो सकता है फ्यूचर में ये वैलिड हो जाए।
सर, एक तरफ तो बिटकॉइन को लीगलाइज नहीं करने की बात कही जा रही थी, फिर बिटकॉइन को कंट्रोल करने के लिए एक बड़ा फैसला ये लिया गया कि आरबीआई अब अपना डिजिटल करेंसी और वर्चुअल करेंसी निकालने वाला है। तो ये कहीं ना कहीं बिटकॉइन से लड़ने के, बिटकॉइन से निपटने के लिए ये फैसला लिया गया है, या इसका कोई और मकसद, जैसा कि आप कह रहे हैं कि हो सकता है कि लीगलाइज कर दिया जाए, ऐसा कुछ हो सकता है?
नहीं, मुझे ऐसा लगता है ना एक तो इन लोगों ने मतलब एक हिंट दे दी कि भैया बिटकॉइन आप करो ना करो, मतलब आप जैसा करना चाहते हो, इसमें इन्वेस्टमेंट करो ना करो, ये आपकी अपनी मर्जी है, बट हमें टैक्स दे दो, हमें टैक्स से मतलब है, हमें तीस परसेंट टैक्स दे दो। अभी मैं कल राकेश झुनझुनवाला का कहीं देख रहा था कमेंट्स कि उसने बोला ये सही नहीं है टैक्स लगाना, क्योंकि अगला स्टेप इसका लीगलाइज करना हो सकता है। बट गवर्नमेंट की मंशा शायद ये है कि कम से कम इस पर टैक्स तो कलेक्शन हो जाए इस वक्त। और आरबीआई अपनी खुद की भी क्रिप्टो निकाल रही है, आपने सुना होगा, तो ये है।
सर, किसानों की बात भी हम कर रहे थे और किसानों को लेकर 2022 तक का टाइम यानी कि 2022 तक का विजन रखा गया था कि इनकी जो आय है दोगुनी कर दी जाएगी और किसान आंदोलन आप जानते हैं कि काफ़ी लंबा चला, काफ़ी नाराज़गी जो किसान वर्ग है सरकार के प्रति रही है। एमएसपी को लेकर भी कुछ बड़े फैसले आए हैं और अभी लग रहा है कि किसान उस लिहाज से खुश नजर नहीं आ रहे। भले कहा जा रहा है कि कृषि के इक्विपमेंट्स जो हैं वो थोड़े सस्ते हो सकते हैं, लेकिन फिर भी उस लिहाज से जो कृषि के लिए फैसले होने चाहिए थे, क्या वाकई इस बजट में हुए हैं?
देखो, किसानों की हालत तो पिछले मतलब युगों से देखा जाए तो किसान तो हमेशा दुखी रहा। अन्नदाता जो हमें खाना खिलाता है उसकी हालत देश में अच्छी नहीं है। एक तो उसका रीज़न है कि हमारे देश में क्या है ना, चीज़ें बहुत हो जाती हैं, उपजाऊ ज़मीन है और उसकी कीमत उनको ढंग से मिल नहीं पाती है। अभी इस बार एक नया ये प्रोविज़न लेके आए कि एमएसपी को हम डायरेक्ट उनके खातों में ट्रांसफ़र करेंगे। मुझे लगता है एक थोड़ा सा एक राहत देने वाला फैसला है कि डायरेक्ट खातों में आएगा। बट किसान की जो दुगनी इनकम की बात है वो अभी धरातल में कहीं दिखती नज़र नहीं आ रही है। और पिछले सबसे बड़ा एक ड्रॉबैक क्या रहा ना, पिछले एक साल से एक तो ये जो किसान आंदोलन हुआ, किसान आंदोलन के बाद फिर उत्तरा यूपी चुनाव आ गया, यूपी खासकर यूपी बहुत ज़्यादा किसानों को इन्फ्लुएंस करती है, पंजाब इलेक्शन भी है। तो मुझे लगता है किसानों की अनदेखी अब शायद नहीं करनी चाहिए सरकार को। और एक बहुत ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ना, हमें लगता है कि एक ग्राउंड लेवल पे किसानों के लिए मतलब काम करने की ज़रूरत है। आ, उसके लिए हर सरकार को, कुछ की कोई राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार को, उसको गंभीरता से उस पर सोचना चाहिए। इस तरह से हवाई हम लोग कमेंट्स नहीं कर सकते कि उनकी आय हम दुगनी कर देंगे। आय का मतलब आपको समझाना पड़ेगा क्या वो इनकम है या टर्नओवर है, आप क्या बढ़ाओगे। तो इस पे डिस्टिंग्विश और इसको गवर्नमेंट को क्लियर करना चाहिए। और, और आंकड़े अभी एक किसान की एक आय का कोई स्टैंडर्ड बनना चाहिए कि अभी आय उसकी आय इतनी है तो 22 में इतनी हो जाएगी, उसके बीच एक क्लियर कट विजन होना चाहिए।
सर, फाइव जी को लेकर फैसला है कि फाइव जी जी को शुरू किया जाएगा। इसी के साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो ग्रामीण इलाके हैं उसके लिए फंड दिया गया है कि वहाँ पर डिजिटल इंडिया का जो सपना है वो साकार हो पाए, जो वहाँ के लोग हैं वो डिजिटली जुड़ पाए, डिजिटल पेमेंट्स को बढ़ावा देने के लिए कुछ फंड दिया गया है, उसके लिए बजट की बात की गई है। तो लगता है कि वाकई जो डिजिटल इंडिया का सपना हम देख रहे हैं वो पूरा हो पाएगा।
जी बिल्कुल होगा। डिजिटल इंडिया देखो पिछले पंद्रह बीस सालों में डिजिटल क्रांति धीरे धीरे बढ़ रही है, हम लोग गांव-गांव में एक्सेस हो रही है। अब एक अच्छी खबर ये भी आई थी कि अब जो पोस्ट ऑफिस हैं उनको पूरी तरह से कोर बैंकिंग में ला देंगे, मीन्स उनमें एटीएम कार्ड्स भी आ जाएंगे और इंटरनेट ट्रांजैक्शन भी उसमें हो जाएगा। अच्छा देखो ना, सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो होती है अवेयरनेस और एजुकेशन के लिए, आपको लोगों को अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिले, लेकिन रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए। उसके लिए फाइव जी जैसी जो टेक्नोलॉजी है उसको गांव-गांव तक पहुंचाने जाना चाहिए ताकि गांव-गांव के अंदर इंफॉर्मेशन का फ्लो हो। गांव के अंदर क्या है, जैसे अभी पोस्ट ऑफिस वाली बात है, छोटे-छोटे गांव में छोटे-छोटे पोस्ट ऑफिस हैं, वहाँ पर कोई बैंकिंग सुविधा होगी तो मुझे लगता है लोग काफ़ी इंटरेक्शन होगा, इकोनॉमिक से डायरेक्ट वो जुड़ जाएंगे। ये अच्छा कदम है। और ये क्रांति तो एक देखो ना, आईटी की जो क्रांति एक सतत सतत प्रक्रिया है, एक कंटिन्यूस प्रोसेस है। वो लाइक फाइव जी के बाद फिर आगे और कोई अच्छी उसके विड्थ और आगे बढ़ेगी। ये एक और ये बहुत अच्छा है। ये इससे हमारे कंट्री के अंदर सूचना मतलब इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी फील्ड में बहुत क्रांति आई है।
सर आखिरी सवाल, क्योंकि देखिए चुनावी साल है, विधानसभा के चुनाव पांच राज्यों में हैं और कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि चुनाव को ध्यान में रखते हुए भी इस बजट को आगे बढ़ाया गया है। भले ही देखिए बजट सबके लिए होता है, इसमें चुनाव से कोई इसका रिलेशन नहीं होता, लेकिन फिर भी कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं चुनाव को ध्यान में रखते हुए इस बजट को पूरी तरह से प्लान किया गया है, तो उसको लेकर आपकी राय क्या है?
नहीं, मैं थोड़ा इससे बहुत ज़्यादा सहमत नहीं हूँ क्योंकि कोई भी लोक लुभावन चीज़ें इसमें नहीं हुई है। Breaking News में भी आप देख रहे होंगे तो कोई ऐसा किसी वर्ग को खुश किया गया ऐसा कहीं लग नहीं रहा आपको। तो चुनाव को देख के तो मुझे लगता नहीं, वैसे भी मुझे लगता है उत्तराखंड का चुनाव ना किसी भी स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भी चैलेंजिंग नहीं रहा, क्योंकि हम पहाड़ के जो लोग हैं ना बहुत ही सीधे लोग हैं और हमारा चिंतन का स्तर जो है ना, आप सोच सकते हो कि हमने हमेशा राष्ट्रीय मुद्दों पे, नेशनल एजेंडाज पे वोट किया है। आज भी आप सुन रहे होंगे कि कोई कहता है कि राम को लाए हैं और कोई कहता है इंदिरा ने ऐसा किया या फिर वो नेहरू जी ने ऐसा किया। तो हम लोग नेशनल एजेंडा पे, हम लोग आज़ादी के सत्तर साल से उत्तराखंड के लोग, शायद उत्तराखंड के अंदर सबसे बड़ा दुर्भाग्य है कि हम लोग नेशनल एजेंडा पे ही फोकस रहते हैं। हम लोग लोकल एजेंडा पे, मतलब नेशनल एजेंडा पे और लोकल एजेंडा को हम कभी फोकस नहीं करते हैं। मैं सारे दर्श मतलब इस आपके चैनल के माध्यम से दर्शकों से अनुरोध करूंगा, आपका भला तभी होना है, ध्यान से सुनिएगा उत्तराखंड के लोगों, आपका भला, आपकी चीज़ें तभी होंगी जब आप लोकल एजेंडा में फोकस करोगे। एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, मेरा गृहनगर है पिथौरागढ़। आज जितना भी एलिट क्लास है वहाँ से माइग्रेट कर रहा है ड्यू टू हेल्थ सिस्टम। मुझे लगता है हेल्थ सिस्टम पे वहाँ पे काम होना चाहिए। उसके अलावा हमारे तीन, बड़ा दुख होता है मैम, हमारे तीन एजेंडे हैं उत्तराखंड मूल के। एक तो लैंड एक्विजिशन बिल है, हमारे यहाँ अंधाधुन आप हिमालय को काट रहे हैं, हिमालय के पेड़ों को काट रहे हैं। मैं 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 पॉलिटिकल आदमी नहीं हूँ, मैं प्रोफेशनल हूँ, बट प्रोफेशनल होने से इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं एक इंसान भी हूँ। और इंसान की एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि वो अपनी सरोकार, अपनी जन्मभूमि, अपनी मातृभूमि के लिए सोचे। और मुझे ऐसा लगता है जो हिमालयी क्षेत्र पे इस पर बहुत ज़्यादा पला मतलब इस तरह का इंडस्ट्रियलाइजेशन न हो और इस तरह के होटल और बाहर चीज़ें भी बन रही है हमारे पहाड़ों के अंदर। हमारी तो ये देवभूमि है, मतलब पार्वती का मायका है ये। हम लोग आध्यात्मिक लोग हैं, हम बड़े धन्य हैं, बड़े भाग मानस तन पावा कहते हैं। और उससे भी बड़ा हम लोग धन्य हैं कि हमने देवभूमि हिमालय में जन्म लिया है। उस हिमालय को बचाने वाली जो बात है, वहाँ पर कोई बार कल्चर ना हो या उस टाइप की भौतिकवादी चीज़ें ना हो, उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत है हमारे लैंड एक्विजिशन बिल चाहिए हमें। लैंड एक्विजिशन बिल आना बहुत ज़रूरी है। और दूसरा एजेंडा है पलायन, तीसरा एजेंडा हमारी लोकल कैपिटल होनी चाहिए गैरसैंण के अंदर। ये हमारे उत्तराखंड आंदोलन में हम लोग रहे हैं तो उसके मूल मुद्दे थे। तो मुझे लगता है उन लोकल एजेंडाज पे और हेल्थ सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए, मैम आपको बड़ा दुख होता है कि यहाँ ये खबरें आती हैं कि प्रसव पीड़ा से महिला रास्ते में दम तोड़ दिया महिला ने, पहाड़ से हल्द्वानी लाते हुए, और हल्द्वानी का हेल्थ सिस्टम भी आपको पता है, हल्द्वानी लोग ला तो रहे हैं पहाड़ से, लेकिन मुझे लगता है कि हल्द्वानी के अंदर भी उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रहा है। यहाँ भी सिर्फ लूट खसूट है हेल्थ सेक्टर के अंदर। तो पहाड़ के लोगों से मैं विनती करता हूँ कि आप लोकल एजेंडाज में रहें और आप पॉलिटिकल पॉलिटिक्स से नहीं आप कनेक्ट होते हैं, वो अलग चीज़ है, बट अपने अधिकारों के प्रति आप सजग रहें। Thank you so much ma'am.
धन्यवाद सर अपना वक्त देने के लिए। और देखिए चुनावों से और मुद्दों से इतर अगर बात की जाए तो यहाँ पर बजट जो है उसको लेकर कई तरह की प्रतिक्रियाएँ सामने आ रही, जैसे कि अब से हमने वादा किया था कि बजट पर जो प्रतिक्रिया है वो आप तक हम पहुंचाएँगे और सरल भाषा में आपको समझाएँगे कि बजट किसके लिए रहा। तो मुझे लगता है कि यहाँ इस डिस्कशन में आपको आज वो समझ में आया होगा। हालाँकि आप क्या सोचते हैं हेल्थ को लेकर, शिक्षा को लेकर, छात्रों के लिए, महिलाओं के लिए या हर व्यक्ति के लिए इस बजट में क्या कुछ खास रहा, आपकी राय क्या है? क्या आप आज जो डिस्कशन हुआ उससे सहमत है या फिर नहीं? कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके जरूर बताएँ। फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही। आप देखते रहिए Pratipaksh Samvad. नमस्कार, धन्यवाद।